नमस्कार, मेरे इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। मैं हूं doctor Brinda Singh, associate professor home science, government girls college Nagaur. आज मैंने आपको प्रत्यास्थता तक पढ़ाया था। इसी के क्रम में टेक्सटाइल टर्मिनोलॉजी का भाग दो में आपको इसके आगे के बारे में जानकारी दे रही हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आप TGT की तैयारी कर रहे हैं या PGT की तैयारी कर रहे हैं या एलटी की तैयारी कर रहे हैं या NET की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको एक एक टर्म क्लियर होना चाहिए। कई सारे बच्चे पूछते हैं, मैडम कौन सी किताबें पढ़ें जो आ जाए, जिसे मैं निकल जाऊं। सभी चाहते हैं बेटा, हम भी चाहते थे ऐसा ही। तो मैं ज़्यादा क्या कहूँ, मैं ये कभी नहीं कहूँगी कि आप मेरी ही किताबें पढ़िए। मैंने लिखने का काम किया, आज भी बेटा जितना मैंने किताबें लिख दी उतना अगर आप पढ़ लो, हंड्रेड परसेंट कर लो। मेहनत तो करना पड़ता है, है ना। तो आप मेहनत करो, परमात्मा आपको मदद करेंगे, परम पिता परमेश्वर मदद करेंगे। आशा रखो, विश्वास रखो उन ऊपर वाले पर, परम पिता परमेश्वर पर विश्वास रख कर माँ सरस्वती को प्रणाम करके आप अपने कार्य को आरंभ करें। मैं तो यही करती हूँ, प्रातःकाल उठो, भगवान को प्रणाम करो कि आज का दिन मुझे अच्छा मिले, आपने मुझे अच्छा दिन दिया है, इस दिन को मैं यादगार बनाऊं। आज प्रभु, हे माँ सरस्वती, आज मैं आपके चरणों में बैठकर अध्ययन कर रही हूँ, आप मुझे अपना आशीर्वाद दीजिए। माता सरस्वती आपके आशीर्वाद, आपकी प्रार्थना से प्रसन्न होंगे, आपको आशीर्वाद देंगे और आप अपना जो पढ़ोगे याद हो जाएगा। कंसंट्रेशन, पहली बात है कंसंट्रेशन बनाए रखना। पहले भी मैंने बताया था, आज भी बता रही हूँ, प्रातःकाल बेटा अर्ली उठो, जल्दी उठो। आजकल क्या हो रहा है, आपके यहाँ ही नहीं, हमारे यहाँ भी सब जगह में ऐसे हो गया, एक नया ट्रेंड चला है, नौ बजे सो को उठना, दस बजे सो को उठना, ग्यारह बजे सो को उठना। अरे प्रातःकाल उठो, ब्रह्म मुहूर्त में उठो, भगवान को प्रणाम करो, माँ सरस्वती को प्रणाम करो। हमारी माँ कहती थी और वेद भी कहते हैं कि प्रातःकाल कोई सा भी काम करो, सब काम में आपको सफलता मिलती है। चाहे वो घर का काम करो, चाहे वो बाहर का काम करो, चाहे वो यात्रा का काम करो, चाहे वो विद्या अध्ययन का काम करो, कोई सा भी काम करते हो उसमें आप देखोगे बहुत बरकत होता है और जल्दी काम निपट जाता है। तो आज मैं आपको प्रतिस्कंदता के बारे में बता रही हूँ। टेक्सटाइल टर्मिनोलॉजी में एक टर्म आता है प्रतिस्कंदता। क्या है प्रतिस्कंदता? तो सुनिए, रेशों की मूल रूप वापस ग्रहण करने की क्षमता।
रेशों के मूल रूप वापस ग्रहण करने की क्षमता कहलाती क्या है? प्रतिस्कंदता। जो उसका रूप था अगर वो वापस आ गया तो वो कहलाएगा प्रतिस्कंदता। समझ के बात को? कपास के रेशों में, लीनन के रेशों में, जूट के रेशों में प्रतिस्कंदता का और प्रत्यास्थता का अभाव होता है। अभाव ही नहीं, सख्त अभाव होता है। वहीं सिंथेटिक रेशे हैं, नायलॉन का रेशा है, पॉलिस्टर का है, उसमें प्रत्यास्थता और प्रतिस्कंदता का अनोखा और विलक्षण गुण रहता है। इसी कारण आप देखोगे कि ये दोनों ही बहुत फेमस हुए हैं, मार्केट में इनकी खूब चलन हुई है और हर घर में हर व्यक्ति इसको अपने काम में लेता ही है। सिंथेटिक चुन्नियाँ, सिंथेटिक साड़ियाँ, सिंथेटिक शर्ट, सिंथेटिक फ्रॉक के कपड़े, जो भी है, इवन पर्दा, ये सारे काम इनकी रिजिलियंसी और इलास्टिसिटी के कारण फेमस हुआ है। उसके बाद आता है एक, एक टर्म है अपघर्षण, जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं एब्रेजन। अपघर्षण का मतलब होता है रेशों या वस्त्रों की रगड़ एवं घर्षण सहने की क्षमता। जब हम कपड़ा पहनते हैं, वस्त्र परिधान को धारण करते हैं, तो कुछ ही दिन में गंदे हो जाते हैं, मैले हो जाते हैं, कुचैले हो जाते हैं, होते हैं ना? नहीं होते हैं? तो जब मैले कुचैले हो जाते हैं उनको धोना पड़ता है। धोते समय जब मैल लग जाते हैं तो उसको रगड़ना भी पड़ता है। अगर रगड़ते समय वस्त्र वहीं से फट जाए, वस्त्र वहीं से कट जाए, वस्त्र वहाँ से निर्बल हो जाए, तो वैसा वस्त्र ज़्यादा ज़्यादा टिकाऊ नहीं होगा, मार्केट में ज़्यादा नहीं बिकेगा। इसलिए अपघर्षण की क्षमता देखनी पड़ती है। जैसे आप, आपका ऊन का है या आपका ये रेशम है, उनमें अपघर्षण की क्षमता कम होती है, होती है ना। अगर पानी में अब महंगी से महंगी रेशम के साड़ी को या रेशमी दुपट्टे को पानी में डालकर रगड़ के धो दो, क्या होगा? सारी सौंदर्य उसका समाप्त हो जाएगा। ये वस्त्रों की रानी है, दासी थोड़ी है। तो वस्त्र विकृत हो जाएगा, वस्त्र की सारा कॉस्ट खत्म हो जाएगा, पहनने लायक नहीं बचेगा। अपघर्षण की जो क्षमता होता है सबसे ज़्यादा आपके कॉटन में होता है और जूट लिनन में होता है। चाहे उसको पटक पटक के धो, चाहे कितना भी उसको ये जो होता है पीटना से पीटो, वॉशिंग मशीन में चला दो, पैर से कुचलो, कदम ताल करके धो, ब्रश से रगड़ के धो, कैसे भी धो, तो सूती का कपड़ा जो होता है, सब कपास का रेशा, उसमें अपघर्षण क्षमता बेजोड़ होती है। इसीलिए हम लोग किचन से लेकर के बेडरूम तक सूती वस्त्र ही काम में लेते हैं। इसके बाद आता है एक टर्म आता है रेटिंग, मुलायम करना।
रेटिंग का मतलब क्या होता है? मुलायम करना। ये टर्म है, टेक्सटाइल टर्मिनोलॉजी मैं बता रही हूँ आपको। तने से छाल को अलग करने के लिए नमी, पानी या ओस में गलाना, यह प्रक्रिया किसके लिए की जाती है? जो रेशे हमें तने से प्राप्त होते हैं, जो रेशे हमें किससे प्राप्त होते हैं? तने से प्राप्त होते हैं, उसके लिए रेटिंग की जाती है। अब तने से कौन से रेशे प्राप्त होते हैं आपको मालूम है? कौन सा रेशा बोलो? लिनन का रेशा, जूट का रेशा, सन का रेशा, हेम्प का रेशा, ये सब तने से प्राप्त होते हैं। इनके तनों में ही रेशे रहते हैं जिसको गलाना पड़ता है। गलाने से इसको सेलुलोज या जो दूसरे पैक्टिन होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, ढीला हो जाता है रेशा, और उसको फिर हाथों से खींच करके या मशीन से खींच करके धीरे धीरे रेशे को अलग कर लेते हैं। ठीक है, तो कहलाती है रेटिंग। इसके बाद होता है कताई और झड़ाई। एक टर्म है कताई और झड़ाई। कताई और झड़ाई क्या है? Shearing and brushing. भेड़ के शरीर से बाल को उतारने की क्रिया कहलाती है कताई और झड़ाई। ठीक है, भेड़ आपकी तरह नहीं जाके बैठ जाती है वहाँ पर, क्या कहते हैं आप जैसे ब्यूटी पार्लर में जाते हो ना, आप कहते हो मेरे ऐसे बाल कर दो, मेरा ऐसे बाल कर दो, मेरा वो कर दो, है ना, बाल भेड़ ऐसे नहीं करता है। तो भेड़ के शरीर से जो बाल उतारे जाते हैं जिससे हमारा ऊन बनता है, ऊन के रेशे तैयार होते हैं, तो उसको कताई और झड़ाई कहते हैं। उसके लिए भेड़ को नहला धुला करके बिठा दिया जाता है, उसके टांग को बांध दिया जाता है, एक जने उसका सिर को पकड़ता है और फिर उसे कैंची से या मशीन के माध्यम से उसके बाल को उतारे जाते हैं। तो ये प्रक्रिया कहलाती है कताई और झड़ाई। किसके लिए? ऊन के रेशों को जब हम उन्हीं वस्त्र निर्माण प्रक्रिया पढ़ते हैं तब उसमें काम आता है, ये टर्म आता है। इसके बाद आता है सफाई करना, उसको कहते हैं स्कोरिंग। अंग्रेजी वाली बच्चे समझे, स्कोरिंग। स्कोरिंग मतलब होता है ऊनी रेशों की सफाई करना। ऊनी रेशों में क्या, बहुत अभी मैंने बताया ना कि भेड़ के या जानवरों के शरीर पर उगे हुए बालों को जब हम अलग करते हैं तो उसमें बहुत सारी गंदगी रहती है। भेड़ मान लो ज़मीन पर लेटता है या मेमना ज़मीन पर लेटता है, जो भी है, और उसके खुद के पसीने निकलते हैं, तो सब ऊनी रेशों में चले जाते हैं। तो धूल कण को ऊनी रेशों से अलग करना, या उसके जो जानवरों के पसीने लगे हुए हैं या जानवरों के पसीनों के साथ श्वेत ग्रंथियों से जो श्वेद निकलता है, पसीना निकलता है, वो सब जाकर के उनमें उलझ जाते हैं, उनके बालों में उलझ जाते हैं। उन सबको अलग करने की प्रक्रिया कहलाती है स्कोरिंग करना। ये भी विभिन्न केमिकल के माध्यम से विभिन्न तरीके से उसको स्कोरिंग की जाती है। इसके बाद एक टर्म आता है खींच कर निकालना।
एक टर्म आता है खींच कर निकालना, ड्राइंग आउट। ड्राइंग आउट का मतलब होता है धागे को महीन एवं और भी अधिक बारीक करने के लिए खींचकर निकालना, ठीक है। ड्राइंग आउट, धागे को महीन एवं और भी अधिक महीन करने के लिए। जैसे आप नायलॉन का रेशा जब हम पढ़ाएंगे आपको नायलॉन, नायलॉन की वस्त्र निर्माण प्रक्रिया, तो देखोगे आप कि नायलॉन के जो रेशे होते हैं वो इतने होते हैं, मतलब अगर कोई आठ इंच का या दो इंच का रेशा है तो अपने मूल लंबाई से उस रेशे को खींच करके आप आठ गुना, छः गुना, दस गुना तक आप उसको लंबा कर सकते हो। तो इतनी सी अगर रेशा है तो उसको खींचते खींचते आप इतना लंबा भी कर सकते हो, उसमें उसमें क्वालिटी होती है। और ये जो टर्म है वो कहलाता है ड्राइंग आउट, खींच कर आपका निकालना। इसके बाद एक टर्म आता है टेक्सटाइल टर्मिनोलॉजी में, वो होता है फेल्टिंग, नमदा, फेल्टिंग। कई बार PGT में भी आता है, TGT के परीक्षा में भी आता है फेल्टिंग। फेल्टिंग का मतलब क्या होता है? नमी, ताप एवं दाब द्वारा ऊनी रेशों को आपस में उलझाकर जमाना। ये होता कैसे? जो बड़े बड़े ऊनी रेशे होते हैं उनसे तो उत्कृष्ट प्रकार के धागे तैयार किए जाते हैं, फिर उसको बुनाई के क्रम में ले लिया जाता है। लेकिन जो छोटे रेशे होते हैं बिल्कुल बेकार होते हैं, किसी काम के नहीं होते हैं, उसको सोचो फेंकने योग्य होते हैं, उसको भी क्या करते हैं कि उसको नमी, ताप और दाब द्वारा ऊनी रेशों को चादर, इसको है ना, एक सीट के रूप में उसको बिछा देते हैं और फिर उस पर मॉइस्चर डाल करके, टेम्परेचर डाल करके, प्रेशर डाल करके उसको सीट तैयार कर लेते हैं। और उस सीट से कोट, चादरें, है ना, कंबल, ऐसी चीज़ें बनाई जाती हैं। कश्मीर में आप जानते हो कि आप देखते होंगे मेला वगैरह लगता है तो फेल्टिंग के आप कोट देख सकते हो, फेल्टिंग के आप ड्रेसेस देख सकते हो, जिसमें बुनाई नहीं रहती है, उसमें रेशों को उलझा दिए जाते हैं आपस में, रेशे आपस में चिपक जाते हैं उलझ करके। लेकिन कैसे चिपकेंगे? जब उसमें टेम्परेचर, जब उसमें प्रेशर और जब उसमें हीट दिया जाता है, ठीक है ना। नमी, तीन चीज़ उसमें ज़रूरी होती है, नमी, दूसरा होता है दाब और तीसरा होता है ताप। जब गर्म करते हैं तो रेशे थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाते हैं, ठीक है, प्रेस करते हैं उलझ जाते हैं। और नमी से, ताप और नमी जब दोनों आपस में मिलता है तो जो प्रोसेस है वो क्रिया सरल हो जाती है। समझ गए बात को? इसके बाद आता है कीड़ों को पालना। एक टर्म है कीड़ों को पालना, जिसको कहते हैं सेरीकल्चर। ये रेशमी वस्त्रों को या रेशमी वस्त्र निर्माण प्रक्रिया कहलाती है सेरीकल्चर। रेशम कीड़ों को पालना, ये सेरीकल्चर कहलाती है। क्यों? रेशम के कीड़ों से ही रेशमी रेशे निकलते हैं। ये मैं जब रेशमी वस्त्र निर्माण प्रक्रिया पढ़ाऊंगी तब डिटेल्स बताऊंगी। रेशम का कीड़ा अंडा, प्यूपा, लार्वा और होता है एडल्ट, चार उसके स्टेज होते हैं। तो प्यूपा स्टेज में ही आपका जो है एक्चुअली क्या होता है, सेरीकल्चर में जो रेशम के कीड़े होते हैं उसके मुख्य द्वार पर दो छेद होते हैं और उन छिद्रों से उनका लार निकलता है। किसका? रेशमी कीड़ों का। एक से सेरिसिन निकलता है, दूसरा से पैक्टिन निकलता है और दोनों आपस में चिपकते चले जाते हैं और उसको रेशम का कीड़ा अपने चारों तरफ उसको लपेटते चला जाता है। समझ गए बात? तो आप आवरण की तरह चारों तरफ अपना लपेट लेता है और बीच में चुपचाप से कीड़ा स्थिर रहता है। तो ये जब मैं प्रोसेस पढ़ाऊंगी तो मैं डिटेल्स आपको बताऊंगी। तो सेरीकल्चर का मतलब होता है कीड़ों को पालना। इसके बाद आता है एक टर्म समेटना, रीलिंग। रीलिंग का मतलब होता है समेटना, रेशमी रेशों को बॉबिन पर लपेटना। जब रेशमी का रेशा कोकुन से निकलता है तो कोकुन को पहले मार दिया जाता है, ठीक है, और फिर उसके छोर को ब्रश से प्राप्त कर लेते हैं और ब्रश से प्राप्त करने के बाद उस छोर को हम बॉबिन पर लपेटते चले जाते हैं, बॉबिन पर लपेटते हैं, ठीक है। तो दो इतना बारीक होता है उसका रेशम का रेशा और लंबाई में भी खूब होता है। कुछ लंबाई तो इतनी दस दस मीटर, कोई बीस बीस मीटर, कोई तीस तीस मीटर का होता है लंबाई। तो बॉबिन पर उसको हम दो तीन चार रेशों को मिला करके बॉबिन पर लपेटते जाते हैं। तो जो बॉबिन पर लपेटने की रेशमी रेशों की प्रक्रिया है वह प्रक्रिया कहलाती है रीलिंग। इसके बाद आता है गोंद हटाना, डीगमिंग। रेशमी रेशों से गोंद हटाने की प्रक्रिया को कहते हैं गोंद हटाना। मैंने अभी अब आपको बताया कि जब रेशम के जो रेशे होते हैं वो रेशमी कीड़ों के मुख्य छिद्रों से निकलते हैं, जिसमें एक सेरिसिन होता है, दूसरा होता है पैक्टिन। तो सेरिसिन नामक जो होता है वो गोंद होता है और रेशों को रेशों में चिप चिपका हुआ रहता है। तो गोंद जो, जो बेस्ट क्वालिटी का आपका रेशमी रेशा, रेशम का वस्त्र होता है, जो उत्कृष्ट क्वालिटी का, वो हल्के होंगे। कभी मार्केट आप जाना और अगर आपको दिखाए दुकानदार, तो सबसे पहले पहचान क्या होगी, जो रियल में असली रेशमी धागों से बने हुए जो वस्त्र होते हैं वो बहुत भारी नहीं होते। अगर बहुत भारी है तो मत समझना कि उत्कृष्ट प्रकार का रेशमी वस्त्र है। एक पहचान ये भी है। बहुत लोग जाते हैं रेयन के रेशों को उस क्योंकि उसमें चमक भी रेशम के रेशों की तरह ही होती है, तो उसमें उलझ जाते हैं और पैसा रेशमी वस्त्र की तरह दे के आ जाते हैं, चमक भी उनमें ऐसी होती है, तो ठग ठगे जाने की ज़्यादा संभावना होती है। तो आपको ठगाओ मत, बल्कि बिना ठगे हुए आप रेशमी वस्त्रों को लेकर के आ जाओ घर में। समझ गए बात को? इसके बाद तो जो रेशमी रेशे हैं उनको निर्माण, रेशमी रेशों के निर्माण प्रक्रिया के दौरान उसमें से गोंद हटाना अनिवार्य होता है और तब कहीं जाकर के उससे वस्त्र बनते हैं। इसको कहते हैं डिगमिंग। इसके बाद एक टर्म आता है ताप सुनम्य रेशा, थर्मोप्लास्टिक फाइबर। थर्मोप्लास्टिक फाइबर का मतलब होता है जो ताप से प्रभावित हो जाए, जो ताप के संपर्क में आकर के गल जाए, मतलब मेल्ट हो जाए, पिघल जाए, उसको कहते हैं थर्मोप्लास्टिक फाइबर। और जितने भी आप फाइबर देख रहे हो जो केमिकली तैयार किया जा रहा है, जो मानवकृत रेशा है, चाहे वो नायलॉन है, वो डेक्रोन है या पॉलिस्टर है या फिर ग्लास फाइबर है, जो भी जितने भी आज तो अनगिनत प्रकार के रासायनिक पदार्थों से मिला करके रेशे तैयार किए जा रहे हैं, जिसके लिए कोई नेचुरल फाइबर की आवश्यकता नहीं है। जैसे पहला रेयन बना भी था तो रेयन का क्या काम था? रेयन का रेशा जब पहला तैयार हुआ था तो रेयन के रेशे में हम बांस की लुगदी और कॉटन लिंटर्स का उपयोग में लेते थे, लेकिन उसके लिए प्राकृतिक रेशे की आवश्यकता पड़ी, जबकि ताप सुनम्य रेशों के लिए कोई प्राकृतिक रेशों की आवश्यकता नहीं है, केवल केमिकल के माध्यम से रेशे तैयार किए गए, जिसमें पहला रेशा बना नायलॉन, और nylon is a thermoplastic fibre. अगर एग्जामिनेशन में पूछा जाता है कि सबसे पहले थर्मोप्लास्टिक रेशा कौन सा है जो जिसे मानव ने बनाया है, तो आपका एग्जामिनेशन, आपका जो आंसर होगा वो होगा आपका कौन सा, नायलॉन। इसके बाद होता है एक, एक टर्म और आता है पुनर्बलित रेशा, रीइंफोर्स्ड क्लोथ। रीइंफोर्स्ड क्लोथ, पुनर्बलित रेशा, वस्त्रों का स्थायीपन बढ़ाना, इसको कहते हैं हम पुनर्बलित रेशा। तो मेरे प्यारे बच्चों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और बेटा ध्यान रखो पढ़ने वक्त, कंसंट्रेशन रखो, एक ही व्रत रखो, एक ही नियम रखो कि हमें क्वालिफाई करना है, हर हाल में क्वालिफाई करना है। और अगर आप ऐसा करते हो, मेहनत करते हो, तो दुनिया की कोई शक्ति आपको अपने लक्ष्य तक पहुंचने से रोक नहीं सकती है। आड़े आएंगे, व्याधियाँ आएंगी, तकलीफ़ें आएंगे, विपदाएं आएंगी, आपको रोकने के लिए आएंगी, विरोध आएंगे। हमारी जैसी लड़कियाँ जो मार्केट में, जो हमारे बेचारी काम कर रही हैं, मैं क्यों पढ़ा रही हूँ? कोई लड़की कहती है मैडम आप आप ऑनलाइन आओ, बिल्कुल आऊँगी बेटा, मैं भी इतनी टेक्निकली स्ट्रॉन्ग नहीं हूँ, मैं धीरे धीरे करके कोशिश कर रही हूँ आने की। तो कई लोग कहते हैं मैडम पैसे लगेंगे, नो पैसा, नो फीस एट ऑल, मैं आपसे एक रुपया नहीं लूँगी, लेकिन मेरा काम है मैं जितनी तो हो सके मैं अपने क्लासरूम से बाहर जा कर के आप लोग को मदद कर सकूं, ताकि हमारे हमारे लेक्चर से अगर दो बच्चों को, एक बच्चों को, दस बच्चों को फ़ायदा होता है तो मेरा, मैं समझती हूँ मेरा पढ़ाना पढ़ाना सार्थक हो गया। और इसी सेवा भाव से को मैंने ध्यान में रखते हुए इस काम को करना शुरू किया है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले एपिसोड के साथ, तब तक तो बेटा जाने की इजाज़त, बाय बाय, फिर मिलते हैं।